सो गाइस शुरू करते हैं एक नया सीरीज़ और एक नई प्लेलिस्ट जो कि बहुत सारे लोगों की डिमांड है कि सर आप जितना भी प्रोजेक्ट बना रहे हो पिछले दो साल से, उन सारे प्रोजेक्ट में आप मॉक डेटा, जेसन सर्वर और जेसन एपीआई से डील कर रहे हो, बट अभी तक आपने रियल टाइम डेटाबेस से कोई भी डेटा फेच नहीं किया, कोई भी real time project real database से नहीं बनाया। सो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि आप एक प्रोजेक्ट बनाओ जिससे कि बिगिनर्स की काफ़ी हेल्प हो सके एक MEAN Stack प्रोजेक्ट बनाने में। तो सिंपल सा मैंने सोच लिया, जो हमारा प्रोजेक्ट चल रहा था अभी ई कॉमर्स का रिसेंट में, उसको मैंने होल्ड पे डाल दिया और सबसे पहले लेके आ गया एक MEAN Stack का प्रोजेक्ट जो कि कंप्लीट scratch से है। यहाँ पर हम ये भी सीखेंगे कि एक MEAN Stack प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले आपके मशीन में किस किस चीज़ों की ज़रूरत होती है, मतलब एकदम जीरो से लेके फाइनल तक ले चलेंगे। बस आपको करना यह है कि आपको पेशेंस से कॉपी पेन लेके बैठ जाना है और लैपटॉप लेके बैठ जाना है और साथ ही साथ जैसे मैं स्टेप फॉलो करूँगा वैसे आपको करना है। कॉपी पेन इसलिए लेके बैठना है कि जो चीज़ नेसेसरी हो आपके लिए, लगे कि इंटरव्यू के पर्सपेक्टिव से सही है तो उसको नोट डाउन करना है और उसे रिवाइज़ करना है, ठीक है। तो चलो अब हम चलते हैं अपने पॉइंट की तरफ और शुरू करते हैं आज का पहला वीडियो। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि वीडियो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं बताऊंगा क्योंकि MEAN Stack है तो इसमें मोंगो डी बी, नोड जे एस, हमारा एक्सप्रेस जे एस और एंगुलर, ये चार टेक्नोलॉजी के मिला के एक बंडल बना के एक एप्लीकेशन बनाएगा। तो इसलिए बहुत लंबा वीडियो नहीं खींचूंगा, प्रोबेबली 10 मिनट, 15 मिनट या मैक्स टू मैक्स 20 मिनट तक की वीडियो जाएगी। प्लेलिस्ट थोड़ी लंबी हो सकती है, पेशेंस बना के रखना, वीडियो बहुत जल्दी कवर करेंगे, ठीक है। ओके, तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप, आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे हमारा दिख रहा है बिफोर स्टार्ट MEAN Stack, एक सेकेंड, आई थिंक ये ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आपको फॉलो करना है स्टेप्स जो हमने बताए हैं। तो सबसे पहले अपने मशीन में सी एम डी टाइप करना, विंडो प्लस आर प्रेस करके रन बॉक्स में सी एम डी टाइप करोगे तो ऐसा टर्मिनल ओपन होगा। टर्मिनल पे लिखना है नोड हाइफन वी। चेक करना आपका लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए। जैसे इस समय करंट में मेरा 20.15.1 वर्जन है जो कि लेटेस्ट वर्जन है और एल टी एस है, लॉन्ग टर्म सपोर्ट वर्जन मैंने रखा है, ठीक है। दूसरा चीज़ आपको सर्च करना है N P M hyphen V V, ठीक है। तो एन पी एम का वर्जन भी 10.8.2 मतलब टेंथ वर्जन के ऊपर होना चाहिए, जिससे कि आपका लेटेस्ट एंगुलर मतलब 17 एंगुलर इंस्टॉल हो जाए। अब आप सोच रहे हो कि एंगुलर 18 भी रिलीज हो चुका है, बट अभी वो टेस्टिंग मोड पे है, बीटा वर्जन मोड पे है, इस वजह से मैं उसको अभी अज्यूम करके नहीं चलूँगा। जो हमारा लॉन्ग टर्म सपोर्ट है उसी को लेके चलूँगा, ठीक है। उसके बाद डेस्कटॉप पे आपको सिंपली एक फोल्डर बना लेना है, ठीक है। लेट सपोज मैंने यहाँ पे बना दिया Angular e commerce admin panel, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि मैं ई कॉमर्स से रिलेटेड कुछ प्रोजेक्ट बनाऊंगा, ठीक है। और यहाँ पे एडमिन पैनल लिख दिया तो आपको ये भी दिमाग में आ गया होगा कि कुछ एडमिन टाइप का वीडियो पूरा प्रोजेक्ट होने वाला है, ठीक है।
कोई नहीं, इसको डबल क्लिक करके ओपन कर लेना और इस यूआरएल बार पे सिलेक्ट करके लिखना है सी एम डी। जब आप यहाँ पे सी एम डी टाइप करोगे तो कुछ ऐसा टर्मिनल आएगा, सी ड्राइव के अंदर, यूजर्स के अंदर, Testy Codeiz के अंदर, डेस्कटॉप के अंदर हमारा जो फोल्डर मैंने बनाया वो आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे आपको हिट करना है कमांड एंगुलर का प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए, N G new space e commerce admin. अब आप चाहो तो यहाँ पे न्यू के बाद आप जो भी अपना प्रोजेक्ट नेम देना चाहो वो दे सकते हो। आप जो नेम दोगे उसी के बिहाफ पे आपका प्रोजेक्ट क्रिएट होगा, ठीक है। उसके बाद ये जैसे ही इंटर करोगे यहाँ स्टाइल शीट का फ्रेमवर्क पूछेगा। बेसिकली चार स्टाइल शीट के फ्रेमवर्क होते हैं, बट मैं यहाँ यूज करूँगा सेकंड वाला एस सी एस एस। उसके बाद ये पूछेगा सर्वर साइड रेंडरिंग आपको चाहिए कि नहीं चाहिए। सर्वर साइड रेंडरिंग बेसिकली हमको नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी मैं येस करके इंटर कर देता हूँ। अब आप सोच रहे हो कि जब नहीं चाहिए तो येस क्यों किया, क्योंकि मोस्ट ऑफ पीपल आपको नो करके बताते हैं, हमेशा नो करके बताते हैं, और आपके दिमाग में चलता होगा कि येस करने पे क्या होगा। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपको यहाँ पर इम्पैक्ट कोई नहीं दिखेगा, लेकिन जब आप क्लाउड पे यही प्रोजेक्ट बिल्ड करके डालोगे तब आपको इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो एस येस इसीलिए मैंने कर दिया कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, आप देख लो, ठीक है। तो हमारे बताते बताते हमारा पैकेज इंस्टॉल हो चुका है, पैकेज इंस्टॉल सक्सेसफुली, और कुछ यहाँ पे वार्निंग्स हैं, और सक्सेसफुली इनिशलाइज गिट मतलब गिट को भी इनिशलाइज कर दिया है। अब आपको सी डी कमांड के थ्रू अपने प्रोजेक्ट के अंदर एंट्री करना है, तो C D command space project name, तो आप देखो प्रोजेक्ट के अंदर आ चुके हो। अब इसके बाद आप यहाँ पे सिंपली डालना कमांड कोड स्पेस डॉट। जैसे कोड स्पेस डॉट लिख के एंटर करोगे तो आप देख सकते हो विजुअल स्टूडियो कोड पे आपका प्रोजेक्ट आ चुका है, ठीक है। यहाँ पे लेफ्ट साइड में फाइल की हायरार्की है और आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा Angular 17.3.0 वर्जन इंस्टॉल हुआ है, जो कि हमारा लॉन्ग टर्म सपोर्ट वर्जन है और अभी स्टैंडर्ड इस एंगुलर 17 का ही है, ठीक है। अभी 18 पे वर्क हो रहा है तो इस वजह से मैंने 18 नहीं किया। आप यहाँ पे देख सकते हो कम्प्लीटली एंगुलर 17 पे सारा काम हो रखा है, ओके। नाउ अब यहाँ पर हम आते हैं एस आर सी के अंदर और इस ऐप यहाँ पे index dot H T M L के अंदर। अब इस index dot H T M L के अंदर थोड़ा सा मैं चेंज कर लेता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे जो टाइटल है ये टाइटल चेंज करता हूँ, यहाँ पे देता हूँ ई कॉमर्स एडमिन पैनल, या तो ई कॉमर्स एडमिन पैनल या जो भी आप देना चाहो, पोर्टल भी दे सकते हो, ठीक है। मैं पैनल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं देता हूँ command N G serve hyphen O. Basically मैं यहाँ पर आपको एक बार दिखा देना चाहता हूँ कि जब आपका फर्स्ट टाइम आपका प्रोजेक्ट कोई इंस्टॉल होता है तो आपको उसका आउटपुट कैसा दिखता है जो एंगुलर 17 में होता है। एंगुलर 17 की सबसे खास बात यह है कि ये बहुत ज़्यादा फास्ट है, आपको देखने को अभी मिलेगा, ठीक है। Hello e commerce admin panel, congratulation your app is running, ठीक है। प्रॉपर हमारा <clears throat> डिज़ाइन आ चुका है जो प्री डिफाइंड डिज़ाइन है इनका।
ठीक है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही है। ओके, नाउ यहाँ पे सारी चीज़ ओके हैं। अब न्यू टैब ओपन करते हैं और ओपन करते हैं गेट बूटस्ट्रैप डॉट कॉम और यहाँ से हम उठाएंगे सी डी एन। और सी डी एन किस लिए उठाएंगे, हम अपना सी एस एस इम्प्लीमेंट करने के लिए। अब आप चाहो तो सी एस एस अगर ऑफलाइन इंस्टॉल करना चाहो तो आप ऑफलाइन इंस्टॉल करने कमांड्स होते हैं, आप वहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। बट मैं यहाँ पे प्रेफर करूँगा कि आप सी डी एन यूज़ कर लेना ज़्यादा बेटर है अगर आप प्रॉपर इंटरनेट पे के साथ काम करते हो तो। तो मैंने सी डी एन में C S S file copy किया और टाइप स्क्रिप्ट फाइल कॉपी किया, मतलब script code C D N copy किया और पेस्ट कर दिया index dot H T M L में। हमारा सेव हो गया। अभी आपको देखो ना यहाँ पे कुछ इम्पैक्ट देखने को नहीं मिला। एक बार हम इसे क्लोज़ करके रन करा देते हैं। मैंने इसे क्लोज़ किया, अगेन रन किया, ठीक है, और ये फिर से बिल्ड होना शुरू हो गया। अभी ये रन हो जाएगा विद इन वन मिनट के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देना, ये पूरा पूरा MEAN Stack जो प्रोजेक्ट मैं बना रहा हूँ वो आप सबके सपोर्ट के लिए ही बना रहा हूँ। थोड़ा सा सपोर्ट करना, जितने भी ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स, जितने भी पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको आप शेयर करना वीडियो, जिससे कि थोड़ा सपोर्टिव हो सके, ठीक है। अब आप देखो ये थोड़ा सा ऊपर से शिफ्ट हो गया, ठीक है। और इनके वर्ड के फ़ॉन्ट देखो थोड़ा सा चेंज हुए हैं। वैसे तो आपको समझ में नहीं आया होगा क्योंकि थोड़ा सा रिफ्लेक्शन, बहुत माइनर सा रिफ्लेक्शन है, लेकिन कोई नहीं, अभी मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ, आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी, सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। कोई नहीं, ये तो होता ही है, ठीक है। तो अब हम एक काम कर लेते हैं कि हम इसको देखते हैं कि ये आ, देखो यहाँ पर सबसे पहले तो एक काम करते हैं, पहले टर्मिनल पे आते हैं और टर्मिनल क्लियर क्लियर कर दिए हम इसको एक बार, एक सेकेंड, ऐप के अंदर, ऐप कंपोनेंट एच टी एम एल के अंदर, ठीक है। अब हम इस एच टी एम एल को सारा सारा रिमूव करते हैं और सिंपली यहाँ पे देते हैं राउटर हाइफन आउटलेट, ठीक है। एक्चुअली यहाँ पे सीन ये है कि हमारा मशीन काफ़ी पुराना हो चुका है, विंडो मशीन, विंडो भी और इसका प्रोसेसर वगैरह भी काफ़ी पुराना है, तो थोड़ा सा डिले लोड करता है, ठीक है, सारी चीज़। तो राउटर आउटलेट हमारा आ गया, ठीक है। अब राउटर आउटलेट के साथ साथ यहाँ पर अभी सेव करोगे तो कुछ आउटपुट दिखेगा नहीं। एक काम करते हैं, यहाँ पर एक हम एच वन कॉल कर लेते हैं, ठीक है। मैंने एक एच वन लिया और इस एच वन के अंदर डाला Testy Codeiz, ठीक है। बेसिकली Testy Codeiz इसलिए यहाँ पर डाल रहा हूँ मैं, जिससे कि यहाँ पर थोड़ा सा मुझे मैं आउटपुट दिखा सकूँ कि हमारा सी एस एस वर्क कर रहा है कि नहीं, हमारा बूटस्ट्रैप वर्क कर रहा है कि नहीं। तो अगेन एक बार मैं प्रोजेक्ट को लोड कराता हूँ, मतलब री रन कराता हूँ। बेसिकली री रन या रीस्टार्ट करना इसलिए चाहिए कि जब आप कोई नया चीज़ इंपोर्ट करो या नया चीज़ इसमें डालो, कोई थर्ड पार्टी चीज़, तो उससे पहले आप एक बार सर्वर को रीस्टार्ट कर लोगे तो ज़्यादा बेटर होगा, जिससे जिससे कि आपके कोड रन होने के चांस बढ़ जाते हैं, ठीक है, और स्मूथली रन होता है।
तो ठीक है, हमने अगेन रन कराया और आप देख सकते हैं यहाँ पे Testy Codeiz H one element के साथ यहाँ पे मतलब रेंडर हो गया है। ठीक है, कोई नहीं, अब हम इस पर अप्लाई करेंगे अपना बूटस्ट्रैप की क्लास। अगर हमारा बूटस्ट्रैप सही कॉल हुआ होगा हमारे मशीन में, देन ये क्या होगा कि ये अप्लाई हो जाएगा उसका, ठीक है। और अगर नहीं सही हुआ होगा तो यहाँ पे मुझे कोई भी रिफ्लेक्शन देखने को नहीं मिलेगा। बेसिकली स्क्रीन इसीलिए रोक रखी है कि एक बार ध्यान से देख लो, अगर जब भी चेंज होगा तो ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा, चेंज नहीं होगा तो भी समझ में आ जाएगा। ठीक है, ओके, आते हैं कोड पे और सिंपली यहाँ पर हम लगाते हैं क्लास बूटस्ट्रैप की। तो सिंपली हम देते हैं क्लास टेक्स्ट, टेस्ट नहीं, एक second, test text hyphen danger. ठीक है, बेसिकली डेंजर टेक्स्ट देने से टेक्स्ट जो होगा रेड कलर का हो जाएगा। मैं आया, क्लिक किया और आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा टेक्स्ट रेड कलर का हो चुका है। इसका मतलब सक्सेसफुली हमारा प्रोजेक्ट इंस्टॉल हुआ और हमने बूटस्ट्रैप सक्सेसफुली इसमें इंपोर्ट कर चुके हैं, मतलब इंस्टॉल कर चुके हैं। आप, आप चाहो तो इसको ये भी बोल सकते हो कि यहाँ पे हमने बूटस्ट्रैप को कॉल कर लिया है बहुत ईजी तरीके से। ठीक है, अब हम कंपोनेंट बनाते हैं यहाँ पर। ठीक है, कंपोनेंट बना कंपोनेंट बनाने के लिए सिंपली हमें कमांड देना है एन जी जी सी और उसके बाद आप कंपोनेंट नेम जो भी देना चाहो वो दे सकते हो। ठीक है, फिलहाल मैं यहाँ पे देने वाला हूँ लॉगिन, क्योंकि मुझे लॉगिन कंपोनेंट बनाना है तो मैं यहाँ पे लॉगिन दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा लॉगिन कंपोनेंट बन गया। सेम अप एरो प्रेस करूँगा तो सेम हिस्ट्री आ जाएगी कमांड की, रिसेंट कमांड की। लॉगिन को रिमूव करके लॉगिन की जगह मैंने साइन अप लिख के एंटर कर दिया। अब हमारा साइन अप नाम का भी कंपोनेंट आ जाएगा। ठीक है, ये आ गया। चलो विजुअल स्टूडियो कोड में दिखाते हैं। ये देख सकते हो लॉगिन और साइन अप दोनों आ गए, परफेक्ट। अब हम एक काम करते हैं, अब आप डायरेक्टली लॉगिन और साइन अप को तो यूज़ नहीं कर सकते हो। यूज़ करने के लिए हमें राउटिंग सेट करना होगा। ठीक है, तो राउटिंग सेट करने के लिए क्या करोगे, ऐप राउट डॉट टी एस पे आओगे और ये जो हमारी क्लास एक्सपोर्ट हुई है राउट्स नाम की, इसके अंदर आप पाथ डिफाइन करोगे। तो डायरेक्टली पाथ नहीं डिफाइन कर सकते, एक ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। ऑब्जेक्ट के अंदर आप दोगे पाथ कोलन और मैंने दिया ब्लैंक। अब ब्लैंक के बाद मैं देखता हूँ सेकंड पैरामीटर कंपोनेंट, और कंपोनेंट को मैं क्या कॉल कराऊंगा, लॉगिन कंपोनेंट। अब आप सोच रहे हो कि ब्लैंक क्यों कराया, तो ब्लैंक का मतलब हुआ कि जब by default local host four two double zero रहेगा तो ब्लैंक मानता है और ब्लैंक राउट पे हमारा लोड होगा लॉगिन वर्क। ठीक है, तो हमारा लॉगिन वर्क यहाँ दिखने लगा है ऑलमोस्ट। अब आप ये चीज़ समझ चुके हो। कुछ लोग बताते हैं कि बिना लॉगिन मतलब राउटिंग दे दोगे और लॉगिन कंपोनेंट को अपने ऐप कंपोनेंट डॉट टी एस में नहीं डालोगे तब तक रन नहीं होगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं आपको सारे के सारे मिथ से दूर रखूँगा, जो होगा एग्जैक्टली बताऊँगा कि एक्चुअली में ये इस वर्क कैसे करता है, इनकी वर्क साइकिल कैसे हैं। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding, take care guys.